नाजरीन असलाम आनेकूं मैं वहमाद अन्मार पुसामी न्यूज ने आपका इस्तखबाल करता हूँ आईए बेखते हैं आज की एहम खबर पूरा उसको जल्दी से जल्दी हास्कडल को लेके गया है फिर भी वो शेक नजीर ने चाकू से हामला के द्वारा मोथ हो गया है उसके बाद एक केस रिश्टर किया है 156 by 2023 in कंचनबाग पोलिशन लिमिट अंडर सेक्शन 302, 109 and 201 रेटवी 34 and 120B of IPC इस केस में इन्वेस्टिकेशन करने के बाद हमको अभी तक साथ लोगों का इन्वाल्मेंट आया है इसमें मेन अक्यूस्ट बाबा शिंडे A1 और A2 आका शिंडे बाप और बेटा है इसका तोड़ा पीछे जाके हिस्ट्री देखे गया तो बाबा शिंडे का बच्चे विशाल शिंडे बोलके एक बंदा था दो साल पहले चत्रिनागा पीयस में एक मडर केस रिश्टर हुआ है वो मडर केस में विशाल शिंडे को चत्रिनागा से पिक अप करके किडनाप करके जहिराबाद जाके उदर मडर किया गया है उस मडर केस में अभी जो डिसीजडे शेक नजीर और उसका ग्यांग का इंवल्मेंट था तो उसी टाइम से इन दोनों को बीच में बाबा शिंडे और नजीर का ग्यांग इन दोनों का बीच में दुश्मनी चल रहा था तो यह दुश्मनी में कभी-कभी शेक नजीर ने बाबा शिंडे का और एक बेटा है आका शिंडे यह आका शिंडे को भी इंस्टाग्राम में मेसेज़ बेज़ता था टेक्स मेसेज़ हम आपका बाई को जैसा मारा आपको भी मानने के लिए मार सकते बोलके ऐसा डराता थ तो जब वह ऐसा मेसेज़ आ रहा है और इसको देखे और विशाल बाबा शिंडे और आका शिंडे को भी लागा कि हम भी इसका रिवेंज लेना है हमेरे बाई को इन लोगों ने नजीर ग्यांग ने मारा है और बाबा शिंडे भी इसका बच्चे के लिए मार दिया इसको जबडा की रिवेंज करने के लिए एक प्लान कर रहा था मों है यह पूरा ब्यागरोंड लेके दो महीदने पहले आका शिंडे ने रहे बाबा-शिंडे का और एक बच्चा एक पाइस दोण फाट मने कैप महियों दिन अतर शेक ली और चार लोग पूरा साथ लोग मिलके एक कांस्प्रेसी किया गया है एक कांस्प्रेसी में इसको शेक नजीर को मडर करके सेटिल करना है इसका रिवेंज को सेटिल करना है बोलके सोचा है तो यह प्लान को implement करने के लिए एफोर प्रेम मने ने रिक्की करने के लिए आडर दिया गया है बाबा शिंडे ने तो उस दिन जो ट्वल्ट अंटा तटिंद का बीच में रात में यह एफोर प्रेम मने रिक्की किया गया है नजीर का गर के पास तो उस टाइम नजीर ने बाहर उसका गर का बाहर एक आटो था वो आटो में बैट के पौन चेक कर रहा था उस टाइम में नरेश मने ने देखके इनको information दिया है और बाकी लोग सेयद अब्दुल जबर कायफ मुहनुद दिन अत्तर और शेक अशमली इन लोगों ने पूरा entry इसमें उस दिन A2, A3, A4 ये तीनों लोग जाके तीन चार चाकू लेके इसको मारा गया है तो ये चाकू का गायल के वज़े से आशेक नजीर ने अंडर्डूनी क्रीटमेंट मौत हो गया उसका और ये A7 ने इसको कैसे इविडेंस को टैंपर कर सकते हैं क्लीन कर सकते हैं वो उसको भी मदद किया गया है तो उसके बाद हमने लगबग चार टीम फार्म करके विडेहलप आफ साथीज जॉन टास्क पोर्स अंडर इंस्पेक्टर चिटिगारू पूरा मिलके आज पूरा सात लोगों में छे लोगों को गिराफतार किया गया है उसको गिराफतार कर तीन चाकू और पांच मोबाइल सीज किया गया है यह पूरा मेटीरियल के साथ और अक्यूस्ट को कोट में पेशी करके उसको जुडिशाल रिमांट बेज रहे हैं इस दोरान पर मैं सब मीडिया लोगों को और हमारा 37 जोन का तमाम लोगों को और नवजवानों को सब को एक अप्पिल कर रहे हैं जो भी चोटा मोटा इस्यूस होता है रहता है सोसाइटी में ए चोटा चोडा इस्यूस में ए चाकू लेके हामला करना नहीं तो गूर के देखा ऐसा चोड़ी चोड़ी चीज में एक दूसरे पर मार पीटना ये पूरा बंद करना है तो इस पूरा देखा है तो बीस साल 25 साल का बीच में है इन लोगों अभी मटर के सिंवाल होगा तो पूरा जिन्दगी बार इसका रोड़ी चीट चले जाएगा और जो भी क्राइम होगा उसको बुला के सस्पेक्ट करने का होता है So I request all the public not to involve in this kind of activities ए नवजवान बच्चे जो है रात में इदर उदर गूमना बिना कारण से ए cases में ना आना और उसका career उसका life बरबाद ना करे क्योंकि एक बार एक case हो गया एक अभी साथ जन है और इसके पास जो भी लोग कड़ा होता है उसको पता नहीं होता है क्या हो र हम आ सकते हैं क्योंकि वो भी accomplish होता है कभी-कभी time में और एक वार्निंग है इस लास्ट वार्निंग और आल रॉड़ीशीटर्स ट्रबल मांगर्स अभी तक हम लोगों ने अच्छे तरीके से बुला के बात करके आपका psychological counseling दिया गया है इसके बाद जो पॉलिस counseling होगा पॉ करने के लिए भी हम कोशिश करेंगे और रात बर अभी operation garden वह भी कर रहे हमारे पास बहुत सारे लिस्ट आया है टास्कूर्स के पास भी बहुत सारे लिस्ट है लिस्ट का जो जो नाम है सबको पता है कौन तमाम लोगों को अवामी लोगों को डारा रहा है दंकी दे रहा है इन पूरों का लिस्ट हमारे पास है हम एक एक आदमी को ले के आके उसको काउंसलिंग करके और कानुन के हिसाब से क्या क्या कर सकते हैं वो पूरा करके उसको पब्लिक में एक confidence लेने के लिए हरे सब कोशिश करेंगे तैंक्यू अभी यंग्स्टेज है और नाइन है अभी हमारा IT इन साइबर सिल भी इसको लिए हमें जान और फ्लिप काड के लिए जो जब भी ऐसा जो आइटम में इस से कि आटक कर सकते है वहिस ऐटम ना बेज हो आनलाइन में क्योंकि वह इस्तेमाल कहीं कहीं पर वह लिगली इस्तेमाल करने के लिए कोशिश कर रहे वो करेंग के लिए हमारा IT टीम ने एक लेटरस भी लिखा गया है के लिए बढ़ा